देखो एसएससी में ना ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, है ना? तो इसमें एक तो ये है, चलो ऐसा बना सकते हो, इसमें कुछ नहीं, पच्चीस परसेंट लिखे एक बटा चार, एक का मान दस है, चार का मान चालीस होगा तो पाँच का मान पचास होगा। अब ये आया कैसे वो समझ लो, है ना? सवाल ऐसे ही बनेगा एग्जाम में। अब ये होता क्यों है, जैसे आपने सौ रुपये में सामान को खरीदा, सौ रुपये में बेच भी रहे हो, जब भी मिलाया जाता है दूध में पानी तो प्रॉफिट कमाने के दो तरीके हैं, या तो आप सेलिंग प्राइस को बढ़ा दो या फिर कॉस्ट प्राइस को कम कर दो। तो जब बेईमानी की जाती है ना तो कॉस्ट प्राइस को क्या करते हैं, रेड्यूस कर देते हैं, कम कर देते हैं, उसी को क्या बोलते हैं, डिसऑनेस्टी। ठीक है, तो हुआ क्या सवाल में, दूध को बेचा कितने भाव से गया, सौ रुपए के भाव से बेचा गया, और प्रॉफिट कितने का हुआ, पच्चीस परसेंट का। यानी यदि मैं बोलूं फाइव बाई फोर ऑफ पाँच बटा चार of actual cost price, cost price नहीं हो गया, कॉस्ट प्राइस को जब कम किया गया तो उसको क्या बोल दिया मैंने, वास्तविक में कॉस्ट प्राइस क्या था। क्लियर है? तो जब आप यहाँ से एक्चुअल कॉस्ट प्राइस निकालोगे तो ये कैंसिल हो जाएगा और वो कितना हो जाएगा, अस्सी। क्लियर हुआ? अब आप यहाँ पे अनुमान रेशो यदि देखोगे तो अस्सी कॉस्ट प्राइस है, बीस रुपए उसका प्रॉफिट है, सौ रुपए उसका सेलिंग प्राइस है। इसको अपन कैंसिल कर देते हैं तो अनुपात क्या बनेगा, एक, चार और पाँच। इसका मतलब समझो क्या हुआ, एक्चुअल कॉस्ट प्राइस मतलब क्या है, कितने का दूध बेचा गया, तो दूध कितना बेचा गया एक्चुअल में, चार। प्रॉफिट का मतलब क्या है, कितना पानी मिलाया गया, तो पानी कितना मिलाया गया, एक यूनिट। और यदि वो चोरी नहीं करता, यदि वो चोरी नहीं करता तो वो कितने का दूध बेचता, पाँच का। तो एक कंटेनर में पहले पाँच यूनिट दूध भरा हुआ था, उसने क्या किया, एक यूनिट दूध निकाल दिया और वहाँ पे क्या डाल दिया, पानी, और फिर उस मिश्रण को बेच दिया। समझ में आया? अब इतना लंबा ना जाकर के आप शॉर्ट में क्या याद रखो, हमेशा जब भी बेईमानी होगी और कॉस्ट प्राइस पर ही सामान बेच रहा है, देखो सौ रुपए में खरीदा और कितने में बेच दिया, सौ रुपए में, दोनों सेम है। तो भाई जब कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस सेम है तो उसको प्रॉफिट कैसे हुआ, कैसे हुआ प्रॉफिट, चोरी करके। उसने चोरी क्या करी, पानी मिला दिया। क्या मिला दिया, पानी। और कितने का प्रॉफिट कमाया, वन बाई फोर का, पच्चीस परसेंट का। प्रॉफिट हमेशा किस पे कैलकुलेट किया जाता है, एक्चुअल कॉस्ट प्राइस पे। यहाँ पे मैं सीपी नहीं बोल रहा हूँ, क्या बोल रहा हूँ, क्यों एक्चुअल क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि उसने डिसऑनेस्टी करके कॉस्ट प्राइस को कम कर दिया।
समझ में आया? तो आप सीधा इस अनुपात को देखोगे। इस अनुपात को देख के क्या समझ में आ रहा है? उसको मुनाफा हुआ एक यूनिट का, उसने सामान बेचा चार यूनिट का, और मिश्रण कितने का था? पाँच का। उसको बेचना पाँच यूनिट दूध था, उसने एक यूनिट क्या निकाल दिया? दूध निकाल के वहाँ क्या डाल दिया? पानी। तो जो पानी वो मिलाया है, वही तो चोरी है ना उसकी। So water that he has mixed जो पानी उसने मिश्रण में मिलाया है, वही उसका मुनाफा है। समझ में आया? यदि मान लो मैं प्रॉफिट बोल दूँ, तैंतीस एक बटा तीन प्रतिशत है इसी सवाल में, कितने का प्रॉफिट है? तैंतीस एक बटा तीन। उसका फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है? भिन्न मान एक बटा तीन होता है ना? इसका मतलब क्या, उसने पानी कितना मिलाया? दूध कितना यूज़ किया? और यदि कायदे से काम करता, बिना चोरी चकारी किए हुए तो कितना सामान बेचना था उसको? चार। उसने चार नहीं बेचा, चार में से एक क्या निकाल दिया? पानी निकाल दिया। जो जगह बनी वहाँ क्या डाल दिया? दूध निकाल के पानी डाल दिया। समझ में आया? क्लियर है? एक क्वेश्चन तो ऐसा बनाओगे अब? पक्का ना? लिखो। एक बेईमान दूध वाला पैंतालीस रुपए प्रति लीटर के दूध फोर्टी फाइव रुपीज पर लीटर, पैंतालीस रुपए प्रति लीटर के भाव से दूध खरीदता है और उसी भाव पर बेचता है, और उसी भाव पर बेचता है। बट बाय यूजिंग, परंतु पानी मिलाने पर, परंतु पानी मिलाने पर उसे सत्रह ग्यारह बटा सत्रह प्रतिशत का लाभ होता है। But by using water he actually earns profit of seventeen eleven by seventeen percent. उसे सत्रह ग्यारह बटा सत्रह प्रतिशत का लाभ होता है। एक्चुअली में उसे लाभ नहीं होना चाहिए था, सौ में खरीद के सौ में बेचा है तो। ठीक है, अब क्वेश्चन में यह है कि मिश्रण में कितना प्रतिशत पानी है। What is the percentage of water in the mixture. मिश्रण में कितना प्रतिशत पानी है? मिश्रण में ना, सबसे पहले तो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू निकालनी पड़ेगी। बीस प्रतिशत, तीन बटे सत्रह, उसमें तीन और सत्रह क्या है? हाँ सत्रह। हाँ तो अब बताओ मिश्रण में पानी कितना प्रतिशत? चलो ये तो सही निकाला आपने, तीन बटा सत्रह। लेकिन ये तीन बटा सत्रह है क्या? देखो सत्रह उसका एक्चुअल कॉस्ट प्राइस है, मतलब उसने सच में कितने का दूध बेचा। तीन क्या है उसका? पानी जो उसने मिलाया है, जो उसने पानी मिलाया या फिर जो उसने दूध चोरी किया। तो कायदे से मिश्रण कितने का था? बीस का। पहले वो बीस बेच रहा था पूरा, फिर उसके दिमाग में आया कि नहीं अब मैं बीस में क्या करूँगा, सत्रह ही बेचूँगा, तीन क्या करूँगा, चोरी करूँगा। तो मिश्रण कितने का है? बीस का। पानी कितना है? तीन। दूध कितना है? सत्रह। आपसे क्या पूछा गया है? पानी का प्रतिशत मिश्रण में, तो क्या होगा आंसर? तीन बटा तीन बटा बीस कितना होता है? पंद्रह परसेंट। यदि पूछता दूध बताओ तो कितना बोलते?
सत्रह बटा बीस। सत्रह बटा बीस कितना होता है? पचासी परसेंट। तो ऐसे सब क्वेश्चंस आते हैं बेटा, इसको फटाफट बनाना आना चाहिए। तो इसको रटना नहीं है, ये नहीं उठा के रट दिए कैसा होता है, उसका लॉजिक आपको पता होना चाहिए। क्योंकि अभी यहाँ पे मैं और भी एक दो चेंजेस करूँगा तो यदि आप इसको रटे रहोगे तो आप अटक जाओगे वहाँ पे। इसका लॉजिक मैंने आपको पहले ही बताया, जो कॉन्सेप्ट समझाया था। चलो ठीक है, प्रॉफिट लॉस मैं नहीं करा रहा, ये तो बहुत लंबा चैप्टर है। आप हेडिंग लिखो, अभी शायद आप सबको समझ में आएगा। Number system, number system क्या बोलते हैं उसको हिंदी में? संख्या पद्धति। तो देखो इसमें तो बेसिक बेसिक क्वेश्चंस आपको पहले मैं बता देता हूँ। जैसे आपके बुक के ही क्वेश्चंस करा रहा हूँ मैं ना, एडवांस मैथ्स की बुक है, वो काफी अच्छी बुक है, इसी को दो तीन बार बना लो, इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है आपको। इसी को दो बार बना लो, आपका एडवांस मैथ्स पूरा टैकल हो जाएगा। ठीक है, ये या किरण को स्टैंडर्ड बुक लो और उसको दो बार उठा के बना दो। जैसे देखो एक क्वेश्चन है, इस इक्वेशन का आपको यूनिट डिजिट फाइंड करना है, आपको इसका इकाई जो संख्या होगी, अंक होगा, वो ज्ञात करना है। 584 इंटू थ्री एटी नाइन, मेरे ख्याल से ये तो आपको आता होगा। 476 पूरा इंटू करोगे क्या? नहीं। अब इसको ना थोड़ा सा कैलकुलेशन स्पीड लेके आओ। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स बचा, बस सिक्स को पकड़ो। सिक्स नाइन जा, सिक्स नाइन जा चौवन, बस चार। हाँ ऐसे भी कर सकते हो। चौवन में क्या पकड़ोगे? चार, चार चौक यानी छह आंसर। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे सवाल आएँगे भी नहीं कभी, है ना। जो तुरंत समझ में आ जाए वो कभी एग्जाम में नहीं आता। अब एग्जाम में क्या आएगा देखो, एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा फाइव सिक्स टू सेवन के घात एक सौ तिरपन गुणित सिक्स सेवन वन के घात दो सौ तीस। अब देखो ये बहुत आसान है क्योंकि वन ही आएगा उसके लास्ट में। अच्छा बताओ वन का स्क्वायर क्या होता है? वन होता है। इलेवन का स्क्वायर बोलो, इक्कीस का स्क्वायर बोलो, इकतीस का स्क्वायर बोलो, इकचालीस का स्क्वायर बोलो। ठीक है, क्या दिख रहा है कॉमन? आखिरी में वन ही आना है, समझ आया? अब कुछ भी कर लो आप, आखिरी में क्या आएगा? वन। तो ये तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। वन, वन के घात 230, इसको चाहो तो ऐसा भी लिख सकते हो, एक के घात 230, तो वो तो भैया एक ही आएगा। दिक्कत कहाँ फंसेगी? समझ में आया? हाँ, क्यों आएगा नाइन?
सेवन की साइक्लिसिटी होती है। सेवन की क्या होती है? साइक्लिसिटी। देखो साइक्लिसिटी आप कहाँ से है वो सब पे नहीं जाते, चार होती है। क्या होती है? सब नंबर की, सभी नंबर की। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, सबकी साइक्लिसिटी क्या होती है? चार। इसका मतलब क्या है देखो, यदि मैं बोलूं सेवन के पावर में क्या वन तो क्या होगा आंसर? सेवन का स्क्वायर बोलो, सेवन का क्यूब बोलो, three four three. Seven to the power four जब आप करोगे, ध्यान से सुनना, तो थ्री फोर <coughs> थ्री इंटू क्या कर दोगे? सेवन। तो आखिरी में क्या आएगा? एक। समझ में आया? अब इसके बाद आगे, अब यदि मान लो इसको निकालना ही पड़ जाए तो ऐसे नहीं निकालना कभी। यदि मान लो सेवन का पावर फोर निकालना है तो कैसे निकालोगे? सेवन का स्क्वायर फिर उसके ऊपर स्क्वायर, ये ज्यादा आसान है। सेवन का स्क्वायर तो याद ही अपने को कितना होता है। अब बहुत पहले मैं आपको ये स्क्वायर निकालना भी सिखाया था, शायद आप भूल गए होगे, तो आप तो पुराने हो ना। बहुत पहले मतलब बहुत धरती का निर्माण हुआ था उतने पहले नहीं बताया था मैं। <laughs> बेटा ये तो पता होगा, चलो पुराने लोग बताओ कितना होगा भैया, आप बताओ। टू फोर जीरो वन, तारे जमीन में हो गया। <laughs> पता होना चाहिए ना यार। देखो कुछ ना बेसिक चीजें होती हैं, जैसे ये सब स्क्वायर याद होना मतलब दो का पहाड़ा याद होना है। यदि आप इसका स्क्वायर नहीं बता पा रहे हो तो एसएससी बैंक के वर्ल्ड में आपको दो का पहाड़ा याद नहीं, ये मतलब है इसका। और मैं आपको सच्चाई बता रहा हूँ, एग्जाम बेटा मेहनत से निकलता है और रगड़ना पड़ेगा, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। अभी एसएससी एसबीआई क्लर्क का नोटिफिकेशन आया, अच्छी खासी पोस्ट आई, छत्तीसगढ़ में पोस्ट आई है। आप कभी उसका पेपर देखना मेंस का जा करके। तो जो चीज़ पढ़ाई जा रही है ना उसको सीरियसली पढ़ो। ये मैं आपको बताया था। यहाँ पे देखो एक का डिफरेंस है, यदि मैं यहाँ से नीचे जाता हूँ, ये सब काम की चीज़ है, एक का डिफरेंस है तो 25 में एक गया तो कितना बचेगा? 24। और डिफरेंस, डिफरेंस एक का है तो एक का स्क्वायर कितना होता है? यदि मैं 48 का स्क्वायर पूछूँ, कितने का डिफरेंस आया? दो का। 25 में दो गया 23, डिफरेंस का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, ऐसा नहीं आठ का स्क्वायर चौसठ लिख दिया यहाँ पे, इसलिए बार बार डिफरेंस बोल रहा हूं मैं। 47, 47 में बताओ क्या होगा, यही लॉजिक लगाओ, तीन का डिफरेंस है, हाँ two two zero nine, zero nine, तीन गैप का स्क्वायर, उनचास नहीं, गैप गैप, समझ आया? गैप गैप इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि 47 को मैं लिखूंगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर। जब आप इसको एक्सपेंड करोगे ना तो आपको अपने आप समझ में आएगा ऐसा क्यों हो रहा है। इसका एक्सपेंशन तो आता होगा A square plus B square minus two A B, ठीक है, समझ आई बात पक्का? तो यदि ऐसे करोगे तो आपको पता है कि भैया इसका स्क्वायर कितना हो जाएगा, टू फोर जीरो वन।
अब ध्यान से देखो, यदि मैं एक बार फिर से इंटू कर दूँ सेवन, तो आखिरी में क्या आ जाएगा? सेवन। यानी हर चार नंबर के बाद पहले एक में सेवन आया, फिर किसमें आया? पाँच में। इसका मतलब ये, इसका मतलब ये है कि हर चौथे पावर के बाद यूनिट डिजिट रिपीट होता है। समझ में आया? एक के बाद किसमें रिपीट होगा? पाँच में। फिर पाँच के बाद किसमें रिपीट होगा? दस में। क्लियर है? तो पाँच और एक के बीच में गैप कितने का है? चार का। इसलिए साइक्लिसिटी क्या हो गई? चार। और याद रखना सभी नंबर की साइक्लिसिटी क्या होती है? चार। ये रट दो आप। अब आप बोलोगे नहीं सर सब नंबर की साइक्लिसिटी चार नहीं होती, होती है, है ना। यदि आप बोलोगे जैसे फोर का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर कितना होता है? सिक्सटीन। फिर फोर का क्यूब कितना होता है? चौसठ। इसमें छह और चार, छह और चार ही आता है, लेकिन इसकी भी साइक्लिसिटी चार है। इसकी भी साइक्लिसिटी कितनी होती है? चार होगी। सिक्स में सिक्स ही आता है तो भी साइक्लिसिटी चार है वो। हर चौथे के बाद रिपीट तो हो रहा है ना, हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हर चौथे के बाद वो रिपीट तो हो रहा है। इसीलिए मैं आपको बताया, कंफ्यूजन हटा दो दिमाग से। सब सब नंबर की साइक्लिसिटी कितनी होती है? वन में भी आप करो, हर चौथे के बाद वन आ रहा है। अब वो इत्तेफाक है कि कुछ यूनिक नंबर्स होते हैं, वन में वन आता है, सिक्स में सिक्स आता है, वो यूनिक नंबर्स हैं। वो दो कंडीशन सेटिस्फाई करते हैं, एक अपनी कंडीशन और एक चार वाली कंडीशन। तो चार वाली कंडीशन यूनिवर्सल है, तो कभी आप भूलोगे नहीं। समझ में आया? क्लियर है? अब देखो ध्यान से समझो। तो आप क्या करोगे, आप इसको किससे भाग दोगे? चार से। इस नंबर को किससे भाग दिया मैंने? चार से। चार से भाग दोगे, रिमाइंडर कितना बचेगा? आप पूरा डिवाइड नहीं करने लग जाना। चार से भाग देने पर यदि आपको बताना है तो आप एक सौ तिरपन को नहीं, सिर्फ किसको डिवाइड करोगे? तिरपन को, क्योंकि चार से भाग होने का रूल क्या होता है? आखिरी के दो नंबर चार से डिवाइड होने चाहिए। चलो ये मान लो आप डिवाइड कर, मान लो मैं ये दे देता हूं, अब पूरा डिवाइड करते बैठे रहते क्या? सिर्फ किसको पकड़ते? तिरपन। समझ में आया? तिरपन की तो तेरह चौक कितना होता है? बावन। रिमाइंडर क्या बचा? वन। तो वन बचा यदि रिमाइंडर, यानी साइक्लिसिटी पूरी हो गई, ये साइक्लिसिटी पूरी कंप्लीट हो गई। फिर सेवन टू द पावर किसमें आ गए? वन में। चार की साइक्लिसिटी कंप्लीट किसमें आ गए हम लोग? वन में। यानी कि यदि फाइव में आओगे तो भी तो वन में जा रहे हो, फाइव में भी करोगे तो कितना हो जाएगा? एक ही आएगा। तो seven to the power one में चले जाओ, किसमें आओगे? Seven to the power one में, तो वो कितना हो जाएगा? सेवन। समझ में आया? नाइन बोल रहे थे तुम लोग, नाइन बोल रहे थे क्या शुरू में? सेवन। तो क्या हो जाएगा बताओ यहाँ पे? सेवन इंटू वन, तो इसका यूनिट डिजिट क्या है? आ गया समझ में? पक्का? तो साइक्लिसिटी में कोई डाउट ही नहीं रखना।
अब कुछ कुछ स्पेशल नंबर्स होते हैं, वो आपको तो ऑलरेडी पता है, वन में वन आता है, फोर में ऑड इवन का फंडा भी काम करता है, फोर का भी काम करता है और ऑड इवन का भी काम करता है। नाइन, नाइन में भी वही फंडा है, लेकिन फोर सब में काम करता है। ठीक है, चलो अब एक क्वेश्चन मैं लिख रहा हूं, इसको बिना पेन उठाए बनाते हैं ना, बस फोर से डिवाइड करना आना चाहिए। अब मैंने आपको बता दिया पूरे नंबर को फोर से डिवाइड करने की कोई जरूरत नहीं है, आप सीधा आखिरी नंबर को पकड़ो। पचपन के घात सात सौ पच्चीस plus seventy three to the power five eight five eight one zero plus बाईस टू द पावर एट फिफ्टी थ्री। ठीक है, पांच में तो कोई प्रॉब्लम नहीं, पांच में क्या आता है, पांच ही आता है। आप पांच के कोई पावर को देख लो, वहां पे क्या आएगा, पांच ही आएगा। और यदि आपको डाउट है कि साइक्लिसिटी जो बता रहे हैं चार, वो चार भी काम करेगा, करके देखो, देखो सीखो। अभी पच्चीस को यदि मैं भाग देता हूं, किसको भाग देता हूं, पच्चीस को चार से, तो कितना रिमाइंडर बचेगा, one. Five to the power one क्या होता है, फाइव। समझ में आ गया, उसमें भी पांच ही आएगा। और यदि मैं बोलूं पांच का कोई पावर पांच ही आता है, करके देख लो, फाइव का पावर वन क्या है, फाइव, फाइव का स्क्वायर, फाइव का क्यूब, समझ आ रही बात। पांच के घात चार, पांच के घात चार मतलब पच्चीस के घात दो, छह सौ पच्चीस। समझ आया? तो सब बार क्या रिपीट हो रहा है, पांच। और साइक्लिसिटी लगाना तो वो भी लगा दो, इसको भाग दिए तो कितना बचा रिमाइंडर, एक बचा, एक बचा तो पांच के घात एक क्या होता है, पांच। इसीलिए मैं बोला साइक्लिसिटी विथ फोर वो क्या है, यूनिवर्सल है वो। समझ आया, क्लियर है। अगला देखो, थ्री के साथ साइक्लिसिटी लगाओ, चार से भाग दो, पूरे नंबर को नहीं देना, रिमाइंडर बताओ क्या होगा, टू रिमाइंडर होगा। टू रिमाइंडर मतलब three to the power two, यानी क्या हो जाएगा, गुड। यहां पे भी बताओ वन, यानी क्या हो गया, टू। अब ऐड कर लो, नौ दो ग्यारह, ग्यारह पांच सोलह, सोलह का यूनिट डिजिट क्या है, छह। आ गया समझ में? पक्का ये सवाल आते हैं सब में, सब में करके देख लो, तुमको भरोसा नहीं है तो मेरे पे भरोसा एकदम मत करो, खुद पे भरोसा करो। चलो यदि मान लो मैं ऐसा कर दूं, अब अपन दोनों रूल लगा के देखते हैं, देखते हैं आता है कि नहीं, है ना। Nine to the power one कितना होता है बोलो, nine. Nine to the power two कितना होता है, एट्टी वन। तो हमने ये सीख लिया कि भैया वन में नाइन आता है, जब भी ऑड नंबर होगा तो नाइन आएगा, इवन नंबर होगा तो वन आएगा। ये ऑड नंबर है कि इवन नंबर है? ये ऑड नंबर है। इसको भूल जाओ, उसके पावर में कौन सा नंबर है? ऑड नंबर, क्योंकि नाइन आ गया। तो नाइन के पावर में ऑड मतलब नाइन के पावर में वन, तो इसका आंसर क्या हो गया? नाइन। ये वैल्यू काम कर गई। अब साइक्लिसिटी लगा के देखो, इसको डिवाइड करें फोर से, इसको छोड़ दो, कंफ्यूजन होगा नहीं तो। कितना रिमाइंडर बचेगा? एक बचा। Nine to the power one क्या होता है? समझ गए? काम करी कि नहीं करी? पक्का? तो याद रखना cyclicity with four is common for all the numbers, but some numbers have some special qualities. कुछ नंबर में कुछ स्पेशल केसेस लगते हैं, जैसे एक, जैसे चार, जैसे छह, जैसे पांच, जैसे नौ। समझ गए? छह पांच में तो और दिक्कत नहीं है, छह है तो छह है, पांच है तो पांच है। देखो बुक पूरी उठा के बना लेना, इसमें ना आपको पूरा प्रैक्टिस हो जाना है एक ही बार में, ठीक है। अब एक क्वेश्चन है, इसमें ना आंसर के लिए कोई पेन नहीं उठाना, थोड़ा सा अपने भरोसा रखना कैलकुलेशन पे अपने। और ये सीजीएल में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये, इसको अपन बिना पेन के सॉल्व करेंगे, सोच के देखो। इसका यूनिट डिजिट क्या होगा यही पूछा है। आ गया समझ में? पक्का? अच्छा यदि मैं ऐसा कर देता तो क्लियर हो गया ना? पक्का? क्योंकि अपने को फोर से डिविजिबिलिटी चेक करनी है बस। अरे एक आध आता है तो सीजीएल कट ऑफ कितना आता है आपको पता है भाई? वहां पे जो बच्चे हैं, जैसे मेरा एक स्टूडेंट है वो अभी जीएसटी लगा लिया है, अभी ज्वाइनिंग होने वाली है उसकी, जीएसटी में इंस्पेक्टर अभी लगा उसका पोस्ट। उसको गणित में, गणित का क्वेश्चन कितना नब्बे नंबर का है, नब्बे में वो सत्यासी लेके आ रहा है, नब्बे में सत्यासी लेके आ रहा है वो। तो पेपर इजी रहता है तो कट ऑफ हाई जाएगा। और ऐसे पेपर इस बार इजी नहीं था, सीजीएल मेंस कठिन आया था, ठीक है। इसीलिए मैं बोला ना प्रैक्टिस करो, maths is all about practice. अब ये आज मैं बता दिया, उठा के पूरा रगड़ दो दो बार। और जब भी बनाते हो ना तो ऐसे नहीं बनाओ कि पहला सवाल बना रहे फिर उठा के चाय पी लिए फिर थोड़ा बिस्किट खा के आ गए, ऐसा कभी नहीं बनाओ। आप क्या करो, स्टॉप वॉच मोबाइल में चालू करो, दस मिनट का टाइमर लगाओ, पंद्रह मिनट का, और चालू करो बनाना। या जैसे कितने सवाल हैं, जैसे जो एक्सरसाइज हम लोग बनाए पचास सवाल है, आपने एक घंटे का टाइमर चालू किया, आप मान लो एक घंटे का टेस्ट हो रहा है, जो बन रहा है फटाफट बनाओ, कॉपी में आंसर लिखो, पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, जो भी आ रहा है। एक घंटे के बाद आप चेक करो आपने कितने छोड़े हैं, कितने गलत हैं, फिर एनालाइज करो, और तीन चार लोग एक साथ मिलके बनाओ। तो जब आप रोज यही काम करोगे ना तो आपके लिए एग्जाम कोई नई बात नहीं रहेगी। आप एग्जाम में भी जाके वही चीज करोगे जो आप रोज कर रहे हो। जैसे कभी खाने के लिए प्रेशर आता है कि अरे आज खाना खाना है, कभी प्रेशर आता है क्या? अपने आप होता है ना ऑटोमेटिकली। क्यों होता है ऐसा? डेली खा रहे हो आप।
समझ में आया? तो वही रोज ऐसी प्रैक्टिस करो, हैबिट में ले आओ उसको। मैथ्स ऐसे ही बनाना है, मैथ्स रीजनिंग इनफैक्ट पूरा एसएससी ऐसे ही है। पीएससी की बात अलग है, पीएससी में सब्जेक्टिव है, उसमें आपको थोड़ा सा अध्ययन करना पड़ेगा। अब थोड़े से एडवांस क्वेश्चंस में आते हैं। अच्छा ये एक अलग क्वेश्चन है, मतलब सेम है ये भी, बस एट आ गया, एट अभी तक आया नहीं था। इसका आपको ना यूनिट डिजिट बताना है, वो मैं लिख नहीं रहा, इसका अंतिम अंक ज्ञात करें, यही सवाल है। अब देखो एट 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 की पावर में भी क्या आ गया, ट्वेंटी टू। मैंने आपको बताया किसी का भी समझ में नहीं आया तो साइक्लिसिटी फोर लगा दो, एट में भी फोर की साइक्लिसिटी काम करेगी। हाँ चलो बताओ अब आंसर क्या होगा। अब यहाँ पे देखो एक प्रॉब्लम आ गई, इसलिए मैं आपको दिया। ये जो अभी तक जो भी नंबर बता रहे थे उसमें हमेशा रिमाइंडर बच रहा था, यहाँ पे रिमाइंडर नहीं बचेगा। तो याद रखना जब रिमाइंडर नहीं बचेगा तो चार को लेना है। क्यों वो भी समझ लो। जैसे यदि मैं बोलूं जैसे टू है ना, समझ लेना इसको, ये रटते हैं लोग क्योंकि चार चार लेना है, क्यों लेना वो मैं बता दे रहा हूं आपको। ठीक है, अब देखो ध्यान से, यदि मैं इसको डिवाइड करूंगा तो रिमाइंडर जीरो आएगा, हाँ या ना? या फिर मैं बोल सकता हूँ रिमाइंडर चार आएगा, दोनों बोल सकते हो आप, बोल सकते हो कि नहीं? चार मतलब अगले मल्टीपल में चला गया। यदि मैं बोलूं कि मैं आठ को चार से भाग दूंगा रिमाइंडर क्या बचेगा, तो मैं बोलूंगा यार रिमाइंडर चार बचेगा, वो अगले मल्टीपल में चला जाएगा। रिमाइंडर जीरो बचेगा मेरे को पता है, लेकिन उसको बोलने का एक दूसरा तरीका भी तो हो सकता है ना कि रिमाइंडर क्या बचेगा, चार, जो किसमें चला जाएगा, अगले मल्टीपल। तो जीरो को बोला जाए कि चार भी रिमाइंडर हो सकता है, तो गलत नहीं है। लॉजिकली आप बोलोगे नहीं सर चार चार रिमाइंडर हो ही नहीं सकता, मैं मानता हूं नहीं हो सकता, लेकिन समझने के लिए बता रहा हूं। समझ में आया? तो चार रिमाइंडर काउंट कर लो, एक दो तीन चार, तो आंसर क्या हो गया इसका, छह। समझ गए? क्लियर है? रिमाइंडर वन आता है तो वन लेते हो, टू आता है तो टू लेते हो, थ्री आता है तो थ्री लेते हो, जीरो मतलब फोर होगा तो क्या ले लोगे, फोर। समझ आया? तो इसका आंसर क्या होगा, सिक्स। अब यहाँ पे डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर क्या बचेगा, टू बचेगा नहीं बचेगा, इसको भूल जाओ। बाईस बटा चार करो, कितना बचेगा रिमाइंडर, दो। तो eight to the power two में आ जाओ, एट वन मतलब eight to the power one eight होता है, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, तो क्या पकड़ोगे, फोर को, तो क्या हो गया आंसर, दस, दस मतलब जीरो। समझ गए? तो एग्जैक्टली डिविजिबल है तो क्या ले लोगे, चार।
क्लियर ये? पक्का? चलो अब इसको बना के बताओ, यूनिट डिजिट क्या होगा? एक आएगा ना बेटा, थोड़ा सा सोच के बोलना चाहिए ना, कोई थूक थोड़ी मुँह में आया तुरंत थूक दिए, बना के बताओ ना। सात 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 किए बड़े, एक बार बना, बना के बताओ कॉपी में एक आ रहा है कि नहीं सब। और देखो क्लास में आते हो ना तो सुस्त शरीर और सुस्त दिमाग के साथ मत आओ, एनर्जेटिक रहो, भले कुछ समझ में ना आए लेकिन एनर्जी रहनी चाहिए पूरी। कितना आएगा आंसर बताओ? रिमाइंडर कितना बचेगा? जीरो। जीरो मतलब चार, जीरो मतलब चार हुआ नहीं हुआ? तो कर लो, seven to the power four answer है मेरा। अब वो तो याद नहीं तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया आपको, ये अभी थोड़ी देर पहले किए हो आप। इसका क्या होता है, तो क्या होगा आंसर? और वैसे भी यदि याद नहीं तो सेवन का क्यूब तो जनरली याद ही होता है, तो सेवन का क्यूब होता ही है। पूरा मत इंटू करो, सात या इक्कीस, बस यही तो चाहिए मेरे को। समझ में आया? तो सेवन नहीं होगा, क्या होगा आंसर इसका? वन। क्लियर? अब इसका बताना, तुरंत नहीं बताना, सोच के बताना ना। इसका यूनिट डिजिट क्या होगा? इसका मतलब ये एग्जैक्टली डिविजिबल है, यानी इसका आंसर होगा आठ के घात चार। आठ के घात चार मतलब आठ का क्यूब जनरली याद होता है, ये तो याद है ना। इंटू क्या कर दो, आठ। तो अब पूरा इंटू करना कर लो, नहीं तो यूनिट डिजिट बता दो, आठ दूनी कितना हो गया, सोलह। तो क्या आंसर इसका, छह। समझ गए? क्लियर? ठीक है चलो, तो ये फोर से डिविजिबल वाले हो गए, है ना। अब ध्यान दो, अब थोड़ा सा लेवल को अप करते हैं। इसमें कोई डाउट किसी को? ये तो सब सिंपल सिंपल क्वेश्चन थे अभी तक। हम लोग पढ़ रहे हैं अभी, देखो number system में क्या क्या आता है। number system में आता है यूनिट डिजिट, फिर आता है डिविजिबिलिटी, फिर आता है रिमाइंडर थ्योरम, फिर आता है एलसीएम एचसीएफ, और लीनियर इक्वेशन भी डाल सकते हो इसमें। तो ये चार पाँच टॉपिक्स आते हैं number system के अंदर। उसमें सबसे पहला कॉन्सेप्ट करा रहा हूं मैं, कौन सा? यूनिट डिजिट। ठीक है, ध्यान दो अब। अच्छा, इसका मतलब क्या होता है? फैक्टोरियल सिक्स, या फिर इसको ऐसे भी लिखा जाता है, ये पता है ना, सिक्स इंटू फाइव, हाँ ये पता है ना, बस। ये आप यदि प्रोबेबिलिटी पढ़े होगे तो ये सब पढ़े होगे आप। प्रोबेबिलिटी पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो? क्या होती है प्रोबेबिलिटी बताओ? हाँ, प्रायिकता क्या होती है? होने की संभावना, किसी भी चीज को घटित होने की संभावना। आप क्या चाहते हो और भगवान क्या चाहता है, उसको क्या बोलते हैं? प्रायिकता। यदि मैं लूडो फेंकूँगा तो उसमें एक आने का क्या चांसेस है, कितना परसेंट चांस है कि लूडो फेंकने पे क्या आ जाए, एक। तो लूडो फेंकने पे कितना आ सकता है मैक्सिमम? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। तो भगवान की इच्छा कितनी है? छह। आपकी इच्छा कितनी है? इसी को क्या बोलेंगे? प्रोबेबिलिटी। समझ में आया? क्लियर है? प्रोबेबिलिटी कभी वन से ज्यादा नहीं हो सकती।
प्रोबेबिलिटी कभी वन से ज्यादा, वन से ज्यादा कब होगा? जब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा होगा, तभी तो वन से ज्यादा होगा ना। कभी आपकी इच्छा भगवान की इच्छा से बड़ी हो सकती है क्या? आपकी सोच कभी भगवान की सोच से बड़ी हो सकती है? इसलिए प्रोबेबिलिटी कभी वन से ज्यादा नहीं हो सकती, असंभव। समझ में आया? यदि मान लो मैं ऐसा लिख दूँ कि यार वन आने का चांस ये है, मतलब छह चांसेस है, मैंने कितने चांस क्रिएट कर दिए? सात, तभी तो प्रोबेबिलिटी वन से ज्यादा आएगी। समझ गए? चलो खैर, तो उसको ना फैक्टर बोलते हैं, तो ये याद रखना। और लिखने के दो तरीके हैं, या तो ऐसे डॉट लगाते हैं या तो ऐसे ब्रैकेट में डाल देते हैं। अब जैसे देखो ये एक क्वेश्चन था, ये मेरे को अच्छा लगा question, triple eight to the power nine two three five factorial. इसको फैक्टोरियल को हिंदी में क्या बोलते हैं? इसको क्या बोलते हो तुम लोग? फैक्टोरियल ही बोलते हो ना? ठीक ठीक। एक दो तीन to the power nine two three five, same है, फैक्टोरियल है ना। नाइन टू थ्री फाइव अलग है, nine two three five factorial मतलब है nine two three five into nine two three four into nine two three three, ऐसा करते करते कहाँ तक? वन तक। ये इसका मतलब है, ठीक है। अब देखो ये आपके मेंस का क्वेश्चन है, ये triple six, triple six to the power two three five nine, वो भी फैक्टोरियल, और आखिरी में है triple nine to the power four times nine, और उसके पास क्या है? फैक्टोरियल है। इस एक्सप्रेशन का आपको यूनिट डिजिट बताना है, पाँच ऑप्शन में तो है, ठीक है। कितने लोग का आ रहा है पाँच? तो देखो एक चीज समझो, यदि मैं इसको एक्सपेंड करूँ, यदि मैं ऊपर वाले को लिखूं तो ऊपर वाले का मतलब क्या है? ट्रिपल एट, इसको लिखते हैं ना, nine two three five into nine two three four into nine two three three, ऐसा लिखते जा रहा हूँ मैं। अगला क्या होगा? नाइन टू थ्री टू होगा। अब यदि इसको मैं किससे डिवाइड कर दूँ? फोर से, तो ये कहीं ना कहीं तो फोर से पूरा कैंसिल ही हो जाएगा ना। यदि मान लो इसको देखो, इसी को पकड़ लो बस, ये पूरा फोर को काट के नहीं जाएगा। तो ये जो एक्सप्रेशन है ये किससे डिविजिबल है? फोर से एग्जैक्टली डिविजिबल है। बस ये पकड़ना था आपको।
समझ में आया? फोर से डिविजिबल है यदि, किससे डिविजिबल है? फोर से। तो यानी कि आपका आंसर क्या होगा? Eight to the power four. वो तो अभी निकाले थे, कितना हो गया इसका यूनिट डिजिट? सिक्स। ये भी किससे डिविजिबल होगा? फोर से। अरे इसको इंटू करते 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 जाओगे तो फोर का कोई ना कोई मल्टीपल तो मिल ही जाएगा ना, हाँ या ना? अरे कुछ नहीं मिलेगा तो ऐसा तो लिख सकते हो, ऐसा यदि मैं लिखता जाऊँ nine two three five into करते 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 आखिरी में ऐसे फोर थ्री टू वन नहीं आएगा, तो फोर तो कैंसिल होगा ही होगा। तो बस आपको क्या पकड़ना है कि ये वाला जो एक्सप्रेशन है ये किससे डिविजिबल है? पूरा फोर से। समझ में आ गई बात? तो पावर यदि मैं चाहूं तो इसको ऐसा भी लिख सकता हूं, इन सब के घात में क्या लिख दूंगा? काट के फोर एन, यहां भी क्या लिख दूंगा? सिमिलरली यहां भी क्या लिख दूंगा? फोर एन, और यहां भी क्या लिख दूंगा? तो ये लिख दोगे तो ज्यादा बेटर समझ में आ जाएगा। यानी कि मैंने क्या पता लग गया सारे के सारे किसके मल्टीपल हैं? फोर के। इसलिए मैंने बोला सारे नंबर्स की साइक्लिसिटी क्या होती है? फोर। उसमें एकदम डाउट नहीं रखना, चाहे वो वन हो, चाहे वो टू हो, चाहे वो थ्री नाइन फोर कुछ भी हो, सबकी साइक्लिसिटी कितनी है? फोर। कुछ स्पेसिफिक कंडीशन है जो हमने पढ़ ली है। समझ गए? बस अब आगे बना लोगे। हाँ अब ओरली बदलाव, ये तो eight to power four यानी कितना हो जाएगा? सिक्स। दो के घात चार, दो के घात चार कितना हो जाएगा? सिक्सटीन। तो क्या हो गया फिर से? सिक्स। वहां पे भी सिक्स ही आएगा। Six to the power four n, वो भी सिक्स ही आएगा। Nine to the power four n, हाँ तो फोर से डिवाइड करोगे तो क्या हो जाएगा? Nine to the power four यानी वन ही आएगा। क्लियर है? Nine to the power four ही होगा ना, या फिर ऐसा भी बोल सकते हैं ऑड इवन भी लगा लो, वो भी सही है। Nine to the power four जो होगा वही nine to the power two होगा, वो क्या होगा? वन होगा। या फिर आप ऐसा भी कर लो, nine to the power four का मतलब क्या होता है? नाइन का क्यूब इंटू नाइन, तो नाइन नाइन का कितना हो गया? वन। जैसा भी आपको सही लगे, तो आखिरी में क्या जोड़ दोगे? वन। अब ऐड करो, छह त्रिक अट्ठारह और एक उन्नीस, उन्नीस का क्या पकड़ोगे? हाँ फाइव गलत आंसर है, फाइव ऑप्शन में था, इसका आंसर होगा नाइन। क्लियर हुआ? पक्का? तो देखो देखने में बस कठिन था, कठिन था क्या सवाल? इजी क्वेश्चन था ये। एक क्वेश्चन थोड़ा घुमा के पूछा ना, one two three four five के, one two three four five के, के घात टू द पावर बहत्तर, के घात बहत्तर। इसका आपको क्या बताना है? इसका जो इकाई अंक है, इसका जो यूनिट डिजिट है वो गिवन है। इसका यूनिट डिजिट कितना गिवन है? सिक्स गिवन है वो। क्लियर है? सवाल लिखो आप, के का मान क्या होगा? What will be the value of k? ठीक है, हाँ बस सब भी, बस बाकी सब भी बना लो। आपसे क्या पूछा है? के का मान क्या होगा?
ऑप्शन लिखो आठ छ दो नन ऑफ द अबव। आठ छ दो none of the above. None of the above मतलब आप फिक्स बता भी नहीं पाओगे, ये भी हो सकता है। इसका answer none of the above है। हाँ हाँ, आठ भी हो रहा है, छह भी हो रहा है, दो भी आ रहा है। समझ आया? तो आप बता पाओगे क्या भाई? दो भी हो सकता है, आठ भी हो सकता है, छह भी हो सकता है। समझ गए? क्लियर हुआ? इसलिए जो दिखता है उसको तुरंत नहीं बोलना, थोड़ा सा होल्ड करो। क्लियर हुआ क्वेश्चन? ये सेम क्वेश्चन थोड़ा घुमा के दिया है। वन का फैक्टोरियल है इंटू टू का फैक्टोरियल है, फिर पावर में भी वही है। ठीक है, लिख लिए क्वेश्चन। सवाल समझ में ना क्या मिस्टेक थी? अब देखो यहाँ पे सवाल ये दिया हुआ है, इसमें आपको एक छोटी सी चीज समझनी है। यदि मैं फैक्टोरियल वन करूंगा तो वन टू द पावर वन ही आएगा। फैक्टोरियल टू मतलब क्या हो जाएगा? टू होगा। टू टू द पावर कितना हो गया? टू, वो कितना हो गया? फोर। यहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। फैक्टोरियल थ्री कितना होता है? सिक्स। क्या हो जाएगा? सिक्स। तो जब आप सिक्स टू द पावर क्या करोगे? थ्री टू सिक्स, यानी वो तो सिक्स ही आएगा, उसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। फोर में आ जाओ, देखो यहां तक सोचना, फिर इसके आगे सोचना नहीं आपको। फोर फैक्टोरियल मतलब लास्ट में क्या हो जाएगा बताओ? हाँ, four into three into two into one, तो चौबीस हो गया। चौबीस यानी चार, चार के पावर में क्या है? फोर एन है। क्लियर है? तो चार के पावर चार ही आएगा, चार के पावर चार क्या होता है? सिक्स होता है। क्लियर हुआ? तो यहाँ पे क्या लिखोगे? सिक्स। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अब यहाँ पे देखो क्या होगा आगे, इसके आगे आपको जाने की जरूरत नहीं है। जब मैं इसको एक्सपेंड करूंगा ना तो क्या हो जाएगा देखो, यदि मैं फैक्टोरियल फाइव को एक्सपेंड करूं तो क्या लिखूंगा बताओ? यहां तक चौबीस हो गया था ना, चौबीस गुणित पांच कितना होता है? एक सौ बीस, यानी लास्ट में क्या आ गया? जीरो। अब जीरो के पावर में कुछ भी डालोगे तो क्या आएगा? वो जीरो ही आएगा। समझ आया? इनफैक्ट आप फैक्टोरियल सिक्स में भी जाओ, फैक्टोरियल सिक्स क्या करोगे बताओ? एक सौ बीस इंटू छह करोगे, सात सौ बीस, आखिरी में फिर से क्या आ गया? जीरो। जीरो के पावर में कुछ भी करोगे क्या आएगा? जीरो। यानी इसके बाद के सारे नंबर्स का यूनिट डिजिट क्या होगा? जीरो। समझ गए? क्लियर हुआ? पिछले बार क्या गड़बड़ी किया था मैं, फैक्टोरियल नहीं लिखा था इसलिए गड़बड़ हो गया था। पक्का? अब आंसर बोलो क्या हो जाएगा? छः, हाँ छः छः बारह, बारह चार सोलह और एक सत्रह, सत्रह क्या लिखोगे? सेवन। ठीक है, तो यही होगा ना, सेवन यहाँ पे सत्रह करोगे, इसके नीचे क्या आएगा? जीरो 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 आता जाएगा। तो आप ऐड करो तो क्या आएगा आंसर? सेवन। क्लियर? श्योर? आया समझ में ये?
ये सिर्फ number system का एक छोटा सा चैप्टर करा रहा हूँ मैं अभी, तो बहुत चीजें बाकी हैं। एक क्वेश्चन दो, लिखो तो थोड़ा सा अजीब टाइप का दिखेगा बट बना लोगे आप, कॉन्फिडेंस रखना बस। सात आठ नौ, समझ गया ना question? Two to power three के पावर में फोर है, थ्री टू पावर फोर के पावर में फाइव है, इस एक्सप्रेशन का यूनिट डिजिट क्या होगा? ये समझ में आना सभी को कि जीरो क्यों आ रहा है? क्योंकि ये टू और फाइव दिख गया आपको, इसको करोगे तो टेन आएगा। टू और फाइव का प्रोडक्ट क्या आना है? टेन, और टेन के लास्ट में क्योंकि आखिरी में जीरो आ जाएगा, ठीक है, फिर उसके आगे आप कुछ भी ऐड करते जाओगे तो क्या बचेगा लास्ट में? जीरो ही बचेगा। इन दोनों को इंटू करोगे बेटा तो क्या बन जाएगा? टेन बन जाएगा। अब टेन से आप दुनिया भर के कोई भी नंबर इंटू कर लो, आखिरी में क्या आएगा? जीरो ही आएगा। क्लियर हुआ? ये लॉजिक है उसका। मैंने दोनों नंबर को पकड़ा, मैं देखा टेन बन गया, अब टेन को मैं किसी से भी इंटू कर दूं आखिरी में मेरे जीरो ही आएगा। ठीक है, चलो ठीक है, आज ना यहीं तक रखते हैं। चलो अभी मैं छोड़ नहीं रहा हूं, मेरे को आप बताओ जीडीपी और जीएनपी में क्या अंतर होता है? देखो डी में डोमेस्टिक याद रखना, डी मतलब डोमेस्टिक, डोमेस्टिक मतलब भारत के सीमा के अंदर, और एन मतलब नेशनल से याद रखना, नेशनल मतलब जो किसी देश में रहते हैं व्यक्तियों द्वारा। ठीक है, उसने दो तीन बातें बोली। सबसे पहले उसने क्या बोला, एक उसने आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया, उसने अंतिम बोला यानी फाइनल प्रोडक्ट। फिर उसने बोला the value of goods and services, वस्तु एवं सेवा का अंतिम मूल्य ना। अब जैसे यदि मान लो जीडीपी का फायदा क्या है, जीडीपी से हम ये पता लगाते हैं कि कोई भी कंट्री की ग्रोथ कितनी है, ग्रोथ का पैरामीटर है ना, यदि जीडीपी ग्रो कर रहे हैं, जैसे मोदी जी बोलते हैं ना भारत बहुत अच्छा विका-, विकसित होता हुआ देश है, कैसे बोल रहे हैं वो? जीडीपी को नजर रखते हुए। तो जीडीपी में हम क्या करते हैं, जितने भी सर्विसेज का प्रोडक्शन हुआ और जितने भी गुड्स का प्रोडक्शन हुआ उसकी मॉनेटरी वैल्यू उसको जोड़ दिया जाता है। जैसे मान लो मैं आपको अभी सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूँ, चलो मैं तो आपसे पैसे नहीं ले रहा हूँ, लेकिन पैसे लेते हैं ना, जैसे कोचिंग में जाओगे तो पैसे लेते हैं, डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर को आपने जो पैसे दिए वो सब इंडिया किसमें काउंट हो रहा है, जीडीपी में। तो सर्विसेज को किसमें चेंज किया गया, मॉनेटरी वैल्यूज में। उसी प्रकार जितने भी प्रोडक्शन हुए उसको भी किसमें चेंज करेंगे, मॉनेटरी वैल्यू। लेकिन कौन सा, फाइनल वाला। फाइनल का मतलब समझो, जैसे यदि मान लो तुम गेहूँ है ना, वीट है, है ना, वीट से तुम आटा बनाते हो, आटे से तुम ब्रेड बनाते हो, ब्रेड से तुम केक बनाते हो, ठीक है। अब यदि तुमने मान लो वीट से आटा बना के आटे को रोटी बना के खा लिए, तो वहाँ पे आटा क्या है? फाइनल गुड्स है। आटा क्या हो गया? Final goods. यदि मान लो गेहूँ है बीस रुपए का, आटा बना चालीस रुपए का, ब्रेड बना सौ रुपए का और केक बना दो सौ रुपए का, तो यदि मान लो फाइनल कंजम्पशन केक का हो रहा है, आपका बर्थडे आपने क्या खरीद के खाया? केक, तो उस केस में मैं सिर्फ किसको काउंट करूँगा? केक को। बीच के इंटरमीडिएट प्रोडक्ट को काउंट नहीं करना। यदि ये सबको काउंट करने लग गए तो आपका जीडीपी बहुत ज्यादा दिखा देगा। समझ में आई बात? अब यदि मान लो आप ब्रेड में बटर लगा के खा गए, तो अब आपका फाइनल गुड क्या बन गया? ब्रेड। आप सिर्फ किसको काउंट करोगे? ब्रेड को। यदि आप आटे की रोटी बना के खा गए, अब आपका फाइनल प्रोडक्ट क्या हो गया? आटा। समझ में आया? यदि आप गेहूँ कच्चा खा गए तो <laughs> क्या हो गया? गेहूँ वहाँ पे क्या बन गया? Final product. यहाँ पे फाइनल प्रोडक्ट क्या था? आटा। समझ में आया? तो हम किसको कंसिडर करेंगे? कंजम्पशन किस लेवल पर हो रहा है, और उस पे क्या देखा जाएगा, वो अंतिम प्रोडक्ट है कि नहीं है। समझ में आया? यदि ऐसा नहीं करोगे तो क्या होगा? क्वेश्चन ऐसे ही आता है पीएससी में, ऐसा नहीं करने से क्या दिक्कत है? यदि मैं केक में सबको काउंट कर दूँ, हाँ, डबल स्टैंडर्ड हो जाएगा, कास्केडिंग इफेक्ट बोलते हैं, बहुत ज्यादा जीडीपी नजर आएगा, उतना है नहीं। समझ आया? क्लियर है? हाँ, अरे तुम डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर फ्री में तो इलाज करेगा नहीं, वो फीस चार्ज करेगा ना तुम्हारी, तो वो फीस किसमें जाएगी? इंडिया के जीडीपी में। क्लियर हुआ? समझ गए? अब देखो वही है दिक्कत, यदि मान लो सरकार बेरोजगारी भत्ता देती है तो वो एक प्रकार से नुकसानदायक है, क्योंकि आप ऐसे काम का पैसा दे रहे हो जहाँ पे काम हो ही नहीं रहा है, कोई प्रोडक्शन नहीं हो रहा, आपको मुफ्त का पैसा मिल रहा है। वो ऐड आ रहा था ना, वो तो कीथन मुफ्त की रेवड़ी बांटा थे करके, समझ में आया? क्लियर है? वहाँ पे आप प्रोडक्शन कुछ नहीं कर रहे हो, बैठे हो घर पे और बेरोजगार हो, तो आपको सरकार पुरस्कृत कर रही है, आप बेरोजगार हो, ये लो बेरोजगारी भत्ता। आपको तो और तिरस्कृत करना चाहिए ना कि नहीं तुम कुछ करो, आगे बढ़ो। ठीक है। अब देखो मैं ये नहीं जानता गलती है कि नहीं, मेरा अलग व्यक्तिगत थॉट है, है ना, मैं उससे एग्री नहीं करता। क्लियर हुआ यहाँ तक? पक्का? अब देखो जीडीपी में हम लोग क्या करते हैं, सिर्फ प्रोडक्शन इंडिया के टेरिटरी के अंदर होना चाहिए। लाइफ ऑफ पाई देखे हो? लाइफ ऑफ पाई मूवी है, कौन था उसमें हीरो?
अरे यार इरफान खान था, याद है कि नहीं? अब सोचो लाइफ ऑफ पाई यदि इरफान खान ने बनाई, वो हॉलीवुड मूवी है वो। अब इरफान खान को यूएस में बनी थी वो मूवी। अब इरफान खान को यदि उसके लिए कुछ पैसा मिला अपनी एक्टिंग के लिए, अपने सर्विसेज के लिए, क्या वो इंडिया के जीडीपी में काउंट होगा? नहीं होगा, क्योंकि प्रोडक्शन कहाँ हुआ? अमेरिका में। समझ में आया? क्वांटिको देखे हो? क्वांटिको, प्रियंका चोपड़ा हॉलीवुड में मूवी बनाई थी, क्वांटिको नाम था उसका। जुरासिक पार्क देखे हो? उसमें भी इरफान खान था, वो भी हॉलीवुड मूवी है। इरफान खान को जो पैसा मिला उसमें से, क्या वो इंडिया के जीडीपी में काउंट होगा? किसके जीडीपी में काउंट होगा वो? अमेरिका के, यूएस। समझ में आया? क्लियर है? अब अमेरिका की कोई कंपनी से मैकडोनल्ड यहाँ पे आके बर्गर बेच रहा है, यहाँ पे प्रोडक्शन कर रहा है, यहाँ पे बर्गर बेच रहा है और प्रॉफिट कमा रहा है। जीडीपी में नहीं, क्या प्रोडक्शन जीएनपी में होगा? क्या प्रोडक्शन टेरिटरी के अंदर हुआ? कभी भी डाउट है तो आप खुद से यही सवाल पूछो, क्या प्रोडक्शन कहाँ पे हो रहा है? समझ में आया? प्रोडक्शन कहाँ होना चाहिए? भारत की सीमा के अंदर, चाहे वो देसी कंपनी हो चाहे विदेशी कंपनी हो। समझ में आई बात? अभी मोदी जी क्यों फॉरेन इन्वेस्टर्स को लेके आ रहे हैं? यदि मान लो वॉरेन बफे या और भी कोई बड़ा इन्वेस्टर इंडिया में आके पैसे लगाता है, मैकडोनल्ड के ब्रांचेस इंडिया में खुलते हैं, एप्पल का प्रोडक्शन यूनिट इंडिया में डलता है, स्टारबक्स इंडिया में आते हैं, स्टारबक्स कॉफी देखे हो ना? अब यहाँ पे जो भी प्रॉफिट कमा रहे हैं वो किसके जीडीपी में काउंट हो रहा है? इंडिया के। समझ में आया? क्लियर है? तो जीडीपी की दो तीन कंडीशन याद रखना, फाइनल गुड्स होना चाहिए, गुड्स एंड सर्विसेज, उसकी मॉनेटरी वैल्यू होना चाहिए और वो टेरिटरी के अंदर होने चाहिए। क्लियर है? अब जीएनपी में याद रखना क्या है वर्ड, नेशनल्स। फॉर्मूले पे काफी क्वेश्चन आता है, तो जीएनपी का फॉर्मूला याद रखना, GNP equal to GDP plus net factor income from abroad. क्या बोला? GNP equals to GDP plus net factor income from abroad. ठीक है, उसको क्या बोलते हैं? जीएनपी। इसका मतलब और मैं साधारण शब्दों में बता देता हूं, GNP equal to GDP plus export minus import. ठीक है, प्लस एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, ये किसका फॉर्मूला होता है? जीएनपी का।
क्लियर है? समझ में आई बात? यदि मान लो क्लोज्ड इकोनॉमी है, आप पुरातन काल में चले जाओ, जब हर कंट्री ना इंपोर्ट करती थी ना एक्सपोर्ट करती थी, ना कोई बाहर से अंदर आता था ना कोई अंदर से बाहर जा सके। समझ में आई बात? तो सोचो अगर ऐसा हो तो क्या हो? ऐसा होगा तो क्या होगा? जीडीपी और जीएनपी क्या हो जाएगा? इक्वल हो जाएगा। ये कभी हो सकता है कि आज के युग में नहीं हो सकता। तो यदि ऐसा इक्वेशन दे दे कि इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है परफेक्टली क्लोज्ड इकोनॉमी। कैसी इकोनॉमी है वो? हाँ, यानी जो भी प्रोडक्शन हो रहा है वो वहीं के लोगों के द्वारा हो रहा है, कोई लीकेज नहीं है, ना कोई बाहर से अंदर आ रहा है ना कोई अंदर से बाहर जा रहा है। समझ में आई बात? तो एन का मतलब क्या है? नेशनल्स। अब उसमें और भी कहानी है, उसको नहीं जाते, उसको अगले क्लास में देख लेंगे। फॉर्मूले पे क्वेश्चन आता है, ठीक है। चलो।